तो यार इस वीडियो हम लोग बात करने वाले हमारे रिजल्ट के बारे में, जो पिछले साल ही थर्टी फर्स्ट को आने वाला था, जो नहीं आया। तो अब नेक्स्ट कौन सा डेट है भाई, हम किस दिन उम्मीद करके रखें भाई इस दिन हमारा रिजल्ट का रिजल्ट आ जाएगा, कौन सा वो दिन है। और उसके बाद भी भाई ये जो कोर्ट वोर्ट का क्या मामला चल रहा है भाई, उसके बारे में बात करेंगे डिटेल में कि क्या है, उसमें कहीं हमारा फ़ायदा है कि कहीं हमारा नुकसान है, कहीं एग्ज़ाम ही कहीं रद्द ना हो जाए, इसके बारे में बात करेंगे। और कौन सा दिन हम उम्मीद करके रखें, क्योंकि काफ़ी लोगों ने या इंतज़ार करते करते भाई थर्टी फर्स्ट आया और कुछ भी नहीं हुआ। अब अब कौन सा दिन का इंतज़ार करना है, एग्जैक्ट मैक्सिमम कौन सा दिन हो सकता है इंतज़ार का, उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है बट इन्फॉर्मेटिव है, हम लोग के काम का है भाई, तो ध्यान से सुन लेना और अच्छा लगे तो लाइक वाइक और सब्सक्राइब भी कर लिया करो भाई। देखो भाई सबसे पहले बात करते हैं ये कोर्ट वोर्ट का मामला क्या चल रहा है। तो देखो भाई इसमें टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। टेंशन लेने वाली जब कोर्ट वोर्ट का नाम सुनते हैं भाई कि ये गया है, कंप्लेन गया है, तो हम लोग को ये लगता है भाई कहीं चीटिंग वूटिंग तो नहीं हुआ है, किसी अधिकारी ने घूस वूस लिया हो या किसी तरीके से बच्चों को भर्ती करने के लिए इसके लिए कोर्ट में गया हो कुछ। तो अगर ऐसा कुछ होता है ना तो भाई पूरा भर्ती मतलब पूरा वैकेंसी कैंसिल किया जा सकता है, पूरा एग्जाम किया जा सकता है। बट इस केस में ऐसा चीटिंग या ऐसा कुछ धांधली वाला कोई सीन नहीं है। सीन ये है भाई सौ सीटों पे लड़ाई है। क्योंकि भाई देखो आरटीआई फाइल किया गया था तो उसमें पता लगा था कि भाई पाँच सौ छिहत्तर, हाँ शायद इतना ही है, मैंने अभी लिख के तो देखा नहीं, पाँच सौ छिहत्तर है सीटें हैं, तो इस पे रिक्रूटमेंट होना है। और 90 परसेंट यहाँ पे डायरेक्ट लोगों को एग्जाम के थ्रू बुलाया जाता है और जूनियर जो रहते हैं, जूनियर मटेरियल असिस्टेंट 10 परसेंट उनको बुलाया जाता है। तो अगर 10 परसेंट वो माइनस भी कर दें तो भी 519 होना था और 419 पे ही डायरेक्ट लोगों को बुलाया जा रहा था रिक्रूटमेंट के थ्रू, एग्जाम के थ्रू। तो भाई और सौ सीटें कहाँ गई, उसके रिलेटेड उसके लिए भाई कोर्ट में क्लेम किया गया था, कोर्ट में कहा गया था भाई इनसे जवाब पूछिए। तो ये मामला चल रहा है, तो इसमें हमारा कोई नुकसान नहीं है। भगवान ने चाहा तो भाई सौ सीटें जो जा रही थी वो भी हम लोग को मिल जाए, हो सकता है बढ़ा दिया जाए, और नहीं तो फिर एओसी वालों, एओसी वाले ने 419 किया है तो वो भी किसी रीज़न से किया होगा भाई, उनको भी तो आगे जवाब देना है। हो सकता है वो लोग कह दें कि भाई सौ सीटें और हम लोग होल्ड करके रख रहे हो, क्योंकि होल्ड करने के बाद पाँच सौ छिहत्तर दिखाया था, तो हो सकता है कह दे भाई हम सौ सीटें और होल्ड करके रख रहे हैं किसी और रीज़न से। तो भाई एओसी ने चार सौ उन्नीस से किया है तो किसी और किसी रीज़न से तो किया ही होगा ना भाई, कि उसको जवाब भी देना होगा। तो अब देखो इसमें है तो हमारा फ़ायदा होगा तो फ़ायदा ही होगा, नुकसान तो कुछ भी नहीं है। और ये बात है तो बिल्कुल कोई टेंशन नहीं लेना कि भाई एग्ज़ाम ये हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा ये, तो ऐसा कुछ नहीं, हमारा बस फ़ायदा यह होने वाला है यहाँ पे। इससे थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ सकता है कि हमारा रिजल्ट आगे पीछे हो सकता है, लेट आए, जैसे ऑलरेडी हो चुका है। जो वो जो हम नोटिफिकेशन था ना जिसके अकॉर्डिंग सारा प्रोसेस हुआ है, उसमें थर्टी फर्स्ट को रिजल्ट भी डिक्लेयर होना था, जो नहीं हुआ क्योंकि कोर्ट के वजह से। दो तारीख को शायद सुनवाई भी होने वाली है, हुई है। तो अब इसके क्या नोटिस आता है, क्या आता है, क्या हुआ, जल्दी आप लोग को पता लग जाएगा। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब भी करके रखना, मुझे जैसे ही कुछ भी पता लगेगा कि भाई क्या सुनवाई हुई, क्या हमारा फ़ायदा हुआ कि नहीं सौ सीटों का, आप लोग का भाई आपको तुरंत ऑन द पॉइंट बता देगा, ठीक है।
अब बात करते हैं भाई, तो हमारा इसमें तो फ़ायदा है, कोई टेंशन नहीं, कोर्ट वोर्ट के बाद कोई टेंशन नहीं है, हमारा सौ सीट का फ़ायदा ही हो सकता है। लेकिन अगर AOC वालों ने चार सौ उन्नीस पे ही किया है तो भाई कुछ तो उन्होंने सोच के किया होगा, तो अब क्या है अब वो तो पता लग जाएगा, मैं आप लोग को बता दूंगा। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि भाई अब नेक्स्ट कौन सा डेट है। देखो भाई उस नोटिस के अकॉर्डिंग आज तक तो सब लोग चल रहे थे थर्टी फर्स्ट थर्टी फर्स्ट सब लोग बोल रहे थे। जैसे ही थर्टी फर्स्ट खत्म हुआ अब सब लोग कह रहे हैं भाई कि अब दस को, कोई कह रहा ग्यारह को, कोई कह रहा। पहले बात तो मैं बता दूं भाई, जिस बंदे ने जहाँ जहाँ पेपर देने गया ना, सब जगह अलग अलग ऑफिसर ने बात कही। कोई कह रहा है कि भाई हमारे यहाँ पे कहा गया है कि भाई एक महीने के अंदर आएगा, कोई कह रहा है भाई थर्टी फर्स्ट को कहा गया ऑफिसर द्वारा, जो वहाँ पे आर्मी ऑफिसर थे, सीनियर ऑफिसर, कि थर्टी फर्स्ट को आएगा, कोई कह रहा है ग्यारह को आएगा। खुद AOC के जितने वहाँ पे ऑफिसर थे ना, जो मतलब सोल्जर थे, उन लोगों को खुद क्लियर नहीं है। मैं बता रहा हूँ उनको खुद क्लियर नहीं है। उनको बस इतना था कि भाई जल्द ही ऑनलाइन आ जाएगा, आप लोग देख लेना, बट उन लोगों को खुद क्लियर नहीं है। अगर क्लियर रहता तो सारे ऑफिसर, हर एक जो एग्जामिनेशन सेंटर है, सारे के सारे एक ही बात बोलते, सब लोग अलग अलग नहीं बताते, झूठ नहीं बोलते, क्योंकि वो लोग झूठ तो नहीं बोलते। अगर उन लोग को नहीं पता तो ऐसी बात कह सकते हैं कि भाई इतना आ जाएगा, ये आ जाएगा, एक्सपेक्टेशन वो लोग भी कर रहे थे। तो भाई देखो उन लोग को खुद नहीं पता। अब ये कोर्ट वोर्ट का मामला आ गया है, तो इसमें अभी थर्टी फर्स्ट को आना था, नहीं आया, तो भाई अब ग्यारह को मतलब मैक्सिमम एक महीना कहा गया था सभी लोग से, और हम लोग भी सोच रहे हैं एक महीने में तो आ ही जाएगा। तो अब लोग कह रहे हैं कि भाई ग्यारह तक, ग्यारह तक, ग्यारह तक आ जाएगा, पहले भी आ सकता है। और भाई अगर ये कोर्ट वोर्ट का मामला चल रहा है, उन लोग को कोर्ट को सीधा जवाब नहीं मिला कि सौ सीट आपने क्या किया, क्यों हेल्ड रोका, अगर रोक रखा है तो क्यों रोक रखा है, और नहीं रोक रखा तो भाई सौ सीटों को इसमें इंक्लूड कर दो, वैकेंसी को बढ़ा दो, चार सौ उन्नीस से पाँच सौ उन्नीस कर दो। तो अगर ये कर दिया तो ठीक, नहीं तो भाई हमारा जो ग्यारह को लोग कह रहे हैं या जो हम लोग भी सोच के चल रहे हैं, वो डेट आगे बढ़ भी सकती है, हमारा रिजल्ट और लेट भी आ सकता है। और अगर ये सॉर्ट आउट हो गया तो भाई वो लोग और भी जल्दी ला सकते हैं, क्योंकि तैयारी थर्टी फर्स्ट तक ही आने की थी ना, तो वो लोग इतना टाइम सोच के रखे थे हम लोग रिजल्ट बना लेंगे, मतलब काम तो उन्होंने कर दिया, लेकिन बस कोर्ट के वजह से रुका हुआ। ये मामला सुधरा ऑन द तुरंत एक दो दिन में तो वो लोग अपना रिजल्ट डिक्लेयर कर देंगे, और लेट हुआ तो भाई ग्यारह भी पार हो सकता है। तो इसके, इसके ये बात सोच के रखना, तो भाई टेंशन मत लो, अब छोड़ो भाई, अब थर्टी फर्स्ट तक बहुत इंतजार किया, मैंने भी बहुत इंतजार किया, लेकिन अब सोच रहा हूँ छोड़ो भाई पढ़ाई वढ़ाई पे ध्यान देते हैं, और एग्जाम आने वाला है, इसके चक्कर में वो पंद्रह दिन से खाली आधा दिमाग तो उसके पीछे लगा हुआ, कब रिजल्ट आएगा, क्या हुआ क्या नहीं, तो ऐसे ही करते करते फिर एक महीना और बीत जाएगा, हमारे एक महीना का नुकसान हो जाएगा भाई, आधा दिमाग उसमें लगा रहेगा। तो सोचो और कुछ तैयारी करो, वो लेट होगा या आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन हाँ दस दिन पंद्रह दिन यहाँ यहाँ उधर इधर होगा, लेकिन आएगा, आएगा ही, एग्ज़ाम कैंसिल नहीं होगा, होगा तो हमारा फ़ायदा ही होगा, लेकिन confirm डेट नहीं है। ग्यारह को जो कहा जा रहा था वो confirm नहीं है, क्योंकि AOC के सारे ऑफिशियल ने जो वहाँ पे लोग बैठे हुए थे ना, जिसके बेसिस पे लोग यूट्यूब पे ये फालतू फालतू वीडियो बनाए कि भाई ग्यारह को आ ही जाएगा, अब तब तक तो नहीं बोल रहे थे तुम लोग भाई थर्टी फर्स्ट तक जो नोटिस में था कि थर्टी फर्स्ट को ही आएगा, थर्टी फर्स्ट को ही आएगा, अब वो थर्टी फर्स्ट गायब हो गया तो अब सब लोग ग्यारह ग्यारह को चिल्ला रहे हो, ये कौन सा भाई, ये एक बात पे चलो ना। इसीलिए भाई मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ जब तक मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं पता रहती है।
तो भाई आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जैसे ही कोई भी ऑथेंटिक न्यूज़ आती है तो मैं आप लोग को तुरंत बता दूंगा। और काफ़ी लोग ये भी पूछ रहे थे कि भाई काफ़ी लोग जैसे अभी थर्टी फर्स्ट को भी काफ़ी लोग उसमें कमेंट में, काफ़ी लोगों को कमेंट में काफ़ी लोग को ये कह रहे थे हमारा रिजल्ट आ गया, हमें मैसेज आ गया, हमें ईमेल पे आ गया, हमारे वेबसाइट पे आ गया। तो अब मैं कल या परसों ही तुरंत मैं ये वीडियो बना दूंगा, confirm कर दूंगा कि क्या जीमेल पे हमारा रिजल्ट आएगा, मतलब मैसेज आके जीमेल पे आएगा कि सभी लोग का जीमेल पे किसी का नहीं आएगा, सिर्फ वेबसाइट पे एक रिजल्ट आएगा। ये इसका क्या मामला है, मैं जल्द ही कल या परसों में वीडियो अपलोड कर दूंगा confirm करके, मतलब confirm करके मैं बोल रहा हूँ, ऐसे नहीं कि हाँ मैं भी उम्मीद करके बोल रहा हूँ। तो भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कर दिया करो और शेयर वगैरह भी कर दो अपने दोस्तों को, तो भाई ताकि उन लोग का भी हेल्प लो और टेंशन फ्री हो जाओ। भाई जो भी होना है दो चार दिन में आगे पीछे होगा, लेकिन रिजल्ट आएगा, कैंसिल वगैरह नहीं होने वाला है। तो बस इस वीडियो में इतना ही, कुछ और पूछना है तो कमेंट बॉक्स खुला है, तुम्हारा भाई एक सेकंड के अंदर यहाँ पर रिप्लाई करने को तैयार है। तो मिलते हैं किसी और नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।